जै महतारानी की श्रीमत भगवत गीता के चतुर्दश अध्याय अर्थात चौदहवें अध्याय का पाठ प्रारंब करेंगे ओम श्री परमात्मने नमह श्री भगवानुवाच परम्भुय प्रवक्ष्यामी ज्यानानाम ज्यानमुत्तमं यज्ज्यात्वा मुनया सर्वें पराम सिद्धि मितो गताह इदम ज्यानमुपाश्रित्य ममसाधर्म्यमा गताह सर्गे पिनोप जायन्ते प्रलये नव्यथन्तिच ममयो निर्महत ब्रह्म्ह तस्मिन गर्भं दधाम्यहं संभवह सर्वभूतानां ततो भवति भारत सर्वयो निशुकउंतेय मूर्तयह संभवंतियाह तासाम ब्रह्म महध्योनी रहं बीज प्रदपिता सत्वं रजस्तम इति गुणाह प्रकृति संभवाह निबधनन्ति महाबाहो देह देहिनमव्ययं तत्रसत्वं निर्मलत्वात प्रकाशकमनामयं सुख संगेन बधनाति ज्यान संगेन चानगा रजो रागात्मकं विद्धी तृष्णा संग समुद्भवं तन्नि बधनाति काउंतेय कर्म संगेन देहिनम् तमस्त्वज्यान जम् विद्धी मोहनं सर्वदेहिनाम् प्रमादालस्यनिद्राभिस तन्नि बधनाति भारत्व सत्वम सुखे संजयति रजह कर्मनि भारत ज्यानमा वृत्यतुतमह प्रमादे संजयत्युता रजस्तमस्चा भिभुया सत्वम भवति भारत रजह सत्वम तमस्चईवा तमह सत्वम रजस्तता सर्वद्वारेशुदेहेस्मिन प्रकाश उपजायते ज्यानम यदात दाविद्याद विवृद्धम सत्वमित्युत लोभः प्रवित्तिरारंभः कर्मना मशमह स्प्रिहा रजस्ये तानि जायंते विवृद्धे भरतर्शभः अप्रकाशो प्रवृत्तिष्च प्रमादो मोह एवच तमस्ये तानि जायंते विवृद्धे कुरुनंदन यदा सत्वे प्रवृद्धेतु प्रलयम याति देह बृत्त तदोत्तम विदाम लोका नमलान प्रतिपद्यते रजसी प्रलयम गत्वा कर्मसंगी शुजायते तथा प्रली नस्तमसी मूधयोनी शुजायते कर्मनह सुकृतस्याहु सात्विकं निर्मलं फलं रजसस्तु फलं दुख मज्ञानं तमसह फलं सत्वात संजायते ज्ञानं रजसो लोभ एवच प्रमादमो हव तमसो भवतो ज्ञानं एवच उर्द्वं गच्छन्ति सत्वस्था मध्ये तिष्ठन्ति राजसाह जगन्य गुण वृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसाह नान्यम गुणे भ्यकरतारं यदा द्रस्टान उपश्यती गुणे भ्यष्च परम वेत्ती मध्भावं सोधि गच्छती गुणानेता नतीत्यत्रीन देही देह समुद्भवान जन्म मृत्यु जरादो खैर विमुक्तो मृत मश्नुते अर्जुन उवाच्छ कैर लिंगईस त्रीन गुणानेता नतीतो भवति रभो किमाचार कथम चैतांस त्रीन गुणानती वर्तते श्री भगवानुवाच प्रकाशम्च प्रवृत्तिम्च मोहमेवच पांडव नद्वेष्टि संप्रवृत्तानी ननिवृत्तानी कांक्षती उदासीन वदासीनो गुणाईरियो नविचाल्यते गुणा वरतंत इत्येव योवतिष्ठति नेंगते समदुख सुखः स्वस्थः समलोष्टाश्मकांचनः तुल्य प्रिया प्रियोधीरस तुल्यनिंदात्म संस्तुतिही माना पमानयोस तुल्यस तुल्यो मित्रारिपक्षयोह सर्वारंभ परित्यागी गुणातीतह सुच्यते माम्चयो व्यविचारेण भक्तियोगे नसेवते सगुणान समतित्याइतान ब्रह्मभुयायकल्पते ब्रह्मनोहि प्रतिष्ठाह मम्रितस्या व्ययस्यच शाश्वतस्यच धर्मस्य सुखस्यकांतिकस्यच ओम् स्वस्ति श्रीमत भगवद गीतासु पनिशत्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णार जुन सम्वादे गुणत्रय विभाग योगो चतुर्दशह ओम् तत्सत्स्री कृष्णार पनमस्तु इस प्रकार से श्रीमत भगवद गीता के चौदहवें अध्याय का पाठ किया गया जै माताराणी